क्रिशी छेत्र में हो रही क्रांती को किसानों से अवगत कराने के लिए राजिस्थान के कोटा में 24 जन्वरी से 25 जन्वरी तक दो दिवे से क्रिशी महुटसव, प्रदशनी और प्रशिक्षन का आयजन के आगया क्रिशी महुटसव में किसानों को क्रिशी बागवनी और प्रशिक्षन का प्रशिक्षन दिया गया जहां वैक्षानों में केद्र और राजी सरकार की विपिर किसान का लेंड कारी योजनाओं के बारे में किसानों को जानकारिया दी गई आपको बता दें कि क्रिशी महत्सों में लोग सवाज स्पीकर ओम मिर्ला ने कहा कि किसानों की आये बढ़ाने की लिए सभी को मिलकर काम करना होगा उन्होंने कहा कि इसके लिए किसानों को ही आगी आना होगा उन्हें कम लागत में अच्छी फसल का उत्पादर करना होगा इसके लिए तकनिक अपनानी होगी साथ ही उन्होंने कहा कि किसानों को ही अपने प्रोडक्शन का प्रोसेस करके बाजार में बेचना होगा इससे उन्हें जादा फायदा भी लेगा साथी किसानों को अपने प्रोड़क्ट में वैल्यू एडिशन भी करना होगा तो वही दूसरी तरफ केद्री मंत्री के लाज शौधरी ने अपनी सम्मोधन में कहा कि भारत सरकार ने क्रिशी बजट को बढ़ा कर 13,002,000 करोर कर दिया है जबकि 2013 में ये महस 23,000 करोर था प्रधान मंत्री नरेद्र मूधी के पहल पर ही यूनाइटेड नेशन ने साल 2030 को अद्दराष्टी मिलेट्स एयर घोशित किया है इसमें बातर देशों ने समर्थन भी दिया साथिरों ने कहा कि दुनिया में मिलेट्स की एक्सपूर्ट का फायदा राजिस्थान सहे देश भर में मोटे अनाज का उत्पादर करने वाले किसानों को बिलेगा साथिस क्रिशी बहुर्सों में देश भर की 75 से अधिक स्टार्टप्स और क्रिशी उत्पाद निर्मादा कप्णियों की उपस्तिती रही जिन में से कुछ कप्णियों रहे क्रिशी जागर्ट से बाचीत के दुराट क्या कुछ कहा आईए जानते है क्रिशी जानते हैं इसके साथ जो है अमारी परमोस फोग्राम की जोगतिविदी है किसानों को तक्निकी ज्यान देने के लिए उसमें जैसे आज ये मेड़े में अमारी स्टोल लगा है किसानों को दे रहे हैं जो उत्पात दे रहे हैं उसके पूरुण जाणकारी के लिए गाहों के पर किसां सबाय करें किसान बेड़े लगा रहें और इस वे बेड़ करे में के अलबा ग्रूप डिसक्रिशन होसे शेकारित्या मैनेज्जर्स को देख करके और उनके माध्यम से आगे किसानों को परश्ख्षित की आ रहा है इसके अलबावा हमारा एक नया उद्पात यह मेपी आया है जो कि लगबग 242-242 आस्पास हमने किसानों को धिया है सब्सक्राइब अगर अपने उसकी गंड़ना करें किसान की इसाब से जो है किसानों के लिए सस्ता और बहुत अच्छा उत्पाल है इसके अलावा इस वार जो है हमारा एक नया प्रोड़क्ट जो है सागरी का आ रहा है जो कि आपके किसानों का उससे बड़ा अटेच्मेंट बहुत पसंद कर रहें इसके लावा हमारा जैज़गृ किसानों को परतिवर्य से उप्लब करारें श्याकरिंद्यों के मातिन से हमारे जो है राजस्तान में दो प्लांट है एक अमारे प्लांट पर यहां कोर्था में उसमें अन्मांगण में आपका भूं का घुवार का इ शर्चों का वीज़ उत्पादनी करते हैं और किसानों और विकास के लिए परियास करता रहेगा और नहीं नहीं उत्पाद किसानों की दिवार तक कुण जो एर ओर नहीं नहीं तकनीक जो है खेती की उसमें हमारे जो चेत्रिय दिकारी अर्जिले में कारिय कर रहे हैं उनके मादम से किसानों को लगातार उप्लत करवाई जारी इस आगामी जो सीजन आने वाड़ा है उसके लिए भी योजना जो है शुरू हो गई है आगे रभी सीजन में हम जो है यूरिया डीएपी मंगवा करके और अगरीम बंडार्ण जो है राजतान सरकार के मादम से राजफ्रेट के मादम से करने की योजना है जिससे आगामी रभी सिजिल में किसानों को जा है वो समय पर जो है कि सभी उत्पाद और तकनिक के गयम जो है उप्लत दोस्त है इंडियन पोटाश आप देखेंगे तो राहिस्तान में जो सबसेदा डीएपी की पूर्ती के वल आई पेल ने की है हम लॉसिज होते में भी सबसेदा माल स्टॉक्स अपने यहां लेकर यूरिय के लावा जो हम राहिस्तान में से जो करते हैं उसके तरह हमारा सिटी कंपोस में जीज जो जैव हम थर्ड लार्जेस्ट प्रोडियोसर हैं इसके अलावा हम अपना देशी को भी बनाते हैं हमारा अपना से कैटल भी आता है जो डेली और एंस्यार के आसपास ही जिसका तरह हो जाता है तो उसकी क्वानिटी बहुत अच्छी है राहिस्तान के लिए हमने पूरी राहिस्ता क्राइब करें कि ना कि अदर कंपशनियों की तरह है वह अपना रेलेट से बोल देते हैं कि आप माल ले जाई है हम डुपाहन तर माल पहुंचाते है उसकी सारी कॉस्ट कंपणी वे रिघ करती है तो जिससे किसानों के पायता होता है कि उच्छिद रेट में महल मुझता है यूरिया आने वाले टाइम पर हम जैपूर के आसपास में अपना कुछ मैनुफेक्श्रिंग प्लांट भी डालने का प्लाइन कर रहे हैं तो उसके अंदर हम प्रोजेक्ट ढूंड रहे हैं जिससे यहां के युगां को कुछी रोजगार हम जेनरेट करा पाए तो इस आप ज वर्ग से आता है तो इसलिए इसको हर संभव नेड़ने लेने कोशिश करते हैं जिससे देश की किसानों का और देश की करशी का भला हो सके अब हमें लगा कि यूरिया जो है वह हमारी जमीन को वायू को जल को प्रदूशित कर रही है और हमारी भूमी की उर्वरता भी कम कर लाता है तो इसलिए उचा कि देश के वले के लिए उसका यूरिया का विकल्प रूणडा जाए तो उसके लिए यह नैनो यूरिया की रिसर्च करके प्यांटेड इफको ने प्रदूशिक्ट बनाया है और देखे इसका फाइदा कि एक मोतल एक कट्टे यूरिया को रिकल किसान के लिए और देश के लिए भले के लिए है और बहुत जल्दी हम नैनो डीएपी विला रहे हैं जो डीएपी का बैग है वो हमेरे देश को 3700 से 4000 का पड़ता है लेकिन किसान को नैनो डीएपी की बोतल 600 रुपे में उपलप्त करवाई जाएगी और एक कट्टै के अब जाहा कट्टै सबही किसान भई इसको खुले दिल से अपना है और अपना और देश के उत्थान्मय योगत। गॉलतल्म है कि कृष्यिं मौत समय बिए किसानों को स्टर्टal से खेति के छेत्रमे हो रहे नवाचारू और नए तकनिक के बारे में जानकार्या दी गई जिससे की वे इस तक्निक को अपना कर किसान कम छेतर में कम लागत और कम समय में अधिक उपच और अधिक मुनाफा प्राप्त कर सके इसके साथ ही किसानों को कई प्रगतिशिल किसानों से भी सववाद करने का अवसर प्राप्त हुआ जिनों रही अपने खोशल और तक्नीक में सुधार करती हुए खेती को लाप्रत और सरल बनाया है उन्हें के अनुभव को जानने से अन्नी किसानों में भी खेती की नई और वेग्यारिक पद्दियों की और अगसर होने की प्रिविटा बनी फिलाल के लिए बसेता ही ऐसे ही खबरों के लिए जुड़े रही है हमारे साथ ब्यूरो रिपोर्ट क्रिशी जागर्ड